नमस्कार दोस्तों, आज के इस एपिसोड में आपका स्वागत है आप सोचेंगे तो पाएंगे कि मनुष्य ने बहुत से कमाल के सफलता हासिल की है इन में से एक है हवाई जहास हम किजी पुराने प्लेन को बनाने की बात नहीं कर रहे हैं बलकि हमने पिछली सताब्दी के भी सिमाओं को पार कर दिया है और कुछ बहुत ही प्रभावशाली और भयानक क्रिटियों का निर्मान किया है कारको विमानों से लेकर बॉमबर विमानों से डबल डेकर प्रसिंजर लाइनर तक अभी जिन विमानों के बारे में हम आपको बताएंगे वो आपको सोचने पे मजबूर कर देंगे कि चीजे कितनी विशाल हो सकती है इसके पहले कि आप इन बहुत ही विशाल विमानों के बारे में जानकर विशलित हो जाएं सब्सक्राइब बटन दबाना न भूलें यूज एच फूर हर्कुलिस आप शायद हूज एच फूर हर्कुलिस को इसके निकनेम से बहतर जानते होंगे इससे भी अधिक प्रभावसाली धंग से कहा जाए तो यह लगभख पूरी तरह से लकडी से बनाया गया था आठ इंजनो द्वारा संचालित इस दानाओ को लगभख 75 तन कारगो के दो टैंक लिजाने के लिए बनाया गया था यकिनन यह कभी ऑपरेशन में नहीं आया लेकिन क्योंकि यह उड़ा था और अब भी सबसे बड़ पंखों के लिए रिकॉर्ड रखता है 320 फूट पंखों की लंबाई हमें लगता है कि यह उलेकनी है कॉन्वेयर बी-36 पीसमेकर शीत युद्ध के दोरान बहुत से विमानों का निर्मान हुआ वे विमान जो की बड़े थे, तेज से और लंबे रेंज तक काम करते थे उस समय जब सभी जेट पावर का इस्तमाल कर रहे थे तबी B-36 आया जब यह सेवा 1949 में शुरू ही तो यह बंबर लगभग अप्रचलित था बहरहाल एक मात्र हमलवार था जो परमानों बंबों के साथ सोव्या संपे वार करने के लिए रेंज रखता था इसलिए यह बना रहा B-36 वास्तों में हर तरह से बड़ा था 230 फूट पंखो वाला यहां अब तक का सबसे बड़ा जन निर्मित प्रिस्टन इंजन विमान बना हुआ है यहां इतना बड़ा था कि इसमें 13 आदमी चालक दल थे और 6 प्रिस्टन और 4 जेट इंजन द्वारा संचालित किया गया था यहां तक कि जेट शक्ति के वर्चस वाले दुनिया में यह दिखाता है कि प्रोपेलर संचालित विमान भी एक छाप छोड़ सकता है आप देखिए एंटेनो एन 22 सिर्फ प्रोपेलर टेक्नलोजी तरह संचालित ही नहीं है बलकि यह अब तक का सबसे बड़ा टर्बर प्रोप संचालित विमान है इन बड़े मालवाहत विमानों में 68 का निर्माड किया गया है और वे वर्तमान में रूस और यूक्रेन में से प्रभावशाली दिखते हैं जो हवा में सभी वजन को उठाने के लिए आवश्यक हैं बोईंग बी-52 इस अमेरिकी शीत यूद्ध बॉमबर के बारे में अविश्व सिनी बात यहा है कि जो दल इसकी सेवा और उडान भरता है वो उस वक्त पैदा भी नहीं हुए थे जब 1962 में आखरी B-52 की असेम्बली हुई थी यहां अमेरिकी शस्त्रागार में सबसे बड़ा हमलवार नहीं है लेकिन B-52 के पास 169 फूट की लंबाई और इसके पंक 185 फूट के हैं जो कि इस आयावी रूप से सबसे बड़ा बॉमबर बनाता है आठ जय तिंजन होना भी इसक लोगों की तुलना में बहुत अधीक है जो पिछले कई दसकों से इसे उड़ा रहे थे Lockheed C5 Galaxy एक परिवहन विमान है जो United States के मिलेटरी द्वारा विप्योग किया जाता है इसमें 222 फूट का पंक है और यह चार बड़े इंजनों द्वारा संचाली थे फिर भी इस विमान के वास्तविक आकार का तब पता चलता है जब इंटीरियर को खोल दिया जाता है एंजनों एन 124 काफी हथ तक रूस द्वारा युनाइटेड स्टेट्स के Lockheed C5 Galaxy के जवाब में बनाये गया था C5 के 16 साल बाद यह रूसी सैनी विमान 30 वरसों तक दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादन कारगो विमान था जब तक की एक और विमान द्वारा यह शिर्षक नहीं लिया गया जिसे हम जल्द ही आपको बताने वाले हैं एन 124 में 220 फूट पंक है और यहां अद्भूत 150 तन तक कारगो ले जा सकता है यहां तक कि यहां 350 लोगों को अपनी विशाल कारगो में ले सकता है विडमना यहां है कि जब नाटो के देशों को इराक और अफगानिस्थान में ऑपरेशन के दौरान अधिक भारी छमता वा नहीं है जो बड़े बॉंबर्स बनाता है उनीच सोवियत उन्यून में ब्लैक जैक नामा टी यू वन सिस्टी बॉंबर का अनावरण किया इस जैट संचालिज बॉंबर में 190 फूट पंक है और तीन सो टंड का टेक आउफ वेट है जो कि इससे दुनिया का सबसे भारी शुरू हो सकता है बोईंग 747-8 1970 के दशक में बोईंग 747 को जंबो जेट के यूप में शुरू किया गया था पार्शल डबल देकर 747 ट्रांस अंट्लांटिक यात्रा का चेहरा बन गया यह एक समय में कई सो यात्रियों के ले जाने के सच्छम था लगबख 50 वर्स हो चु और यहां दुनिया का सबसे लंबा यात्री विमान है वास्ता में 250 फीट की लंबाई में यहां पैसेंजर लाइनर विशाल बी-52 बॉंबर की तुलना में 90 फीट अधिक है कारगों के लिए माल वाहक संसकरन भारी है और प्रभावशाली एन 124 से अधिक वजन ले जा सकता ह जो कि इसे दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादन कारगो बनाता है एयरबस A380 कुछ ऐसे विमान है जिन्हें देखकर लगेगा नहीं कि यह उड़ सकते हैं उधारन के लिए एयरबस A380 ही ले लो यह विमान जंबो जट सब्ट को एक नए इस तर पर ले जाता है 261 फूट पंक और पूर्ण डबल डेकर ले आउट की साथ A380 एक 747 जैसा दिखता है जिसे और भी बहुत सारा खाना खाना है यह असानी से 500 यात्रियों को ले जा सकता है और खाली होने के बाद इसका वजन 300 टन है हां यह काफी बड़ा है एंटनो एन 225 जब रूस में एक स्पेस शेटल प्रोग्राम था तो उन्हें अंत्रिक चान को चारो और ले जाने के लिए एक विमान की जरुरत थी जवाब में क्या मिला एक एन 124 ले लो और इसे बड़ा करो एक नई पूछ और दो इंजन लगा दो आपको जो रिजल्ट मिलेगा वही एन 225 है 275 फूट लंबा और 290 फूट पंखो वाला यह दाना वर्तमान में पूरे विश्व में सबसे बड़ा है अगर आप यह देखना चाहते हैं कि यह विमान कितना वजन लेकर उठ सकता है तो 2001 में एन 225 में चार मुख की उद्धी टैंकों के साथ उड़ रहा है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए ऐसे और भी रुमांचक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद